Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं सालों पुराना गंदा छन्नी को क्लीन करने का बहुत ही आसान तरीका आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। वैसे तो ये जो छन्नी है बहुत कम गंदी है, लेकिन बस मैं आइडिया शेयर कर रही हूँ। आपके पास कितना भी गंदा क्यों ना हो छन्नी, आप उसे कुछ ही मिनटों में बिल्कुल नए जैसी बना सकते हैं। जब छन्नी खरीद कर लेकर आते हैं बिल्कुल नई रहती है, साफ़ सुथरी लगती है, लेकिन जब हम उसमें दूध छानते हैं, चाय छानते हैं तो धीरे धीरे उसमें डट बैठ जाती है और उसके बाद कई बार तो जाली ब्लॉक भी हो जाती है, जिस वजह से ना चाय छान पाते हैं ना ही दूध छान पाते हैं। और छानना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा गंदा है छन्नी का जाली और आप उसी से गर्म दूध या चाय छान लेते हैं तो जो डट फंसा हुआ है वो दूध में या चाय में आ सकती है। जब उस दूध को बच्चे को देंगे पीने के लिए, खुद पीते हैं तो आप बीमार पड़ सकते हैं। तो इसलिए समय समय पर इसकी क्लीनिंग करनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि ये जो चाय की छन्नी है काफ़ी हद तक गंदी हो गई है। मैं इससे वैसे दूध या चाय नहीं छानती हूँ, क्योंकि प्लास्टिक की किसी भी चीज़ को खाने पीने में यूज़ नहीं करना चाहिए और गर्म चाय या दूध तो कभी भी प्लास्टिक के छन्ने से नहीं छानना चाहिए। पर मैं इससे सॉल्यूशन छानती हूँ, क्योंकि इसमें पीछे से ऐसा बना हुआ है इस छन्ने में कि आप डायरेक्ट बॉटल में सॉल्यूशन को रख सकते हैं। तो इसलिए मैं इस छन्ने का यूज़ करती हूँ। पर ये इसका जो जाली है काफ़ी हद तक गंदी हो गई है। और ये जो दो स्टील की छन्नी है उसमें से भी एक छन्नी टूट गई है, यानी कि उसका जो जाली है ये ख़राब हो गई है, टूट गई है। ना ही दूध छान सकती हूँ और ना ही चाय छान सकती हूँ। पर आप देख सकते हैं कि छन्ना सालों पुराना है लेकिन फिर भी गंदा नहीं है, थोड़ा सा बीच में गंदा है लेकिन अभी भी ये बिल्कुल नए जैसी ही है। तो आज जो मैं आपको सॉल्यूशन बना के बताने वाली हूँ, आप इसे बना के जब चाय की छन्ना साफ़ करेंगे वो सालों साल बिल्कुल नए जैसी रहेगी। छन्ना टूट जाएगी लेकिन ये गंदा कभी भी नहीं होगा, बिल्कुल नए जैसी बनी रहेगी। तो चलिए साफ़ कर लेते हैं। तो इसे साफ़ करने के लिए हमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले चाहिए हमें बेकिंग सोडा, जो हर घर में मिल जाती है। हम कोई भी बेकिंग की चीज़ें बनाते हैं तो उसमें बेकिंग सोडा ज़रूर डालते हैं, जिसे मीठा सोडा भी बोलते हैं। तो आपको एक चम्मच भर के लेना है। अगर आप चाय की थर्मस को क्लीन करना चाहते हैं तो भी आप इस तरीके से रेमेडी को बना के क्लीन कर सकते हैं। तो थोड़ा ज़्यादा ले लीजिएगा। थर्मस में जब हम लगातार चाय रखते हैं तो चाय की स्मेल भी आती है, साथ में दाग भी बैठ जाती है थर्मस में। तो आप इस तरह से रेमेडी बना के क्लीन करते हैं तो दाग भी हट जाएंगे, साथ में जो दूध या चाय की स्मेल आती है थर्मस से वो स्मेल भी नहीं आएगी। अब लेना है विनेगर, और विनेगर से हमें इसे एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेना है। तो पहले मैं एक चम्मच रखी थी, लेकिन मुझे कम लगा तो मैं एक चम्मच और रख ली हूँ। आप एक चम्मच या दो चम्मच रखते हुए इस तरह से आपको एक गाढ़ी सी पेस्ट तैयार कर लेनी है। कितना छन्ना ले रहे हैं, कितने बर्तनों को क्लीन करना है, उसके हिसाब से भी आप इस रेमेडी को कम ज़्यादा बना सकते हैं। तो इस तरह से बनाने के बाद चम्मच की मदद से आप इस तरह से जो जाली लगी रहती है उस पर आपको इस सॉल्यूशन को लगा लेना है। और पूरे छन्ने में अगर आपको लगाना है, बहुत ज़्यादा गंदा है या चाय की दाग लग गई है छन्ने में, तो हाथ से आप पूरे छन्नी में लगा दीजिए। तो इस तरह से आप जितने भी छन्ने हैं सब पे इस सॉल्यूशन को लगा देना है और लगाने के बाद 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। आप देखेंगे बिल्कुल जादू हो जाती है, कितना भी गंदा क्यों ना छन्ना हो, आप 10 से 15 मिनट इसे बस छोड़ देते हैं तो आसानी से सारे ही जो चाय की डट फंसी हुई है, इसमें जो कालापन बैठ गई है वो क्लीन हो जाती है। जब हम इस रेमेडी को लगाते हैं जाली पे, आप उसी समय देखेंगे कि काफ़ी हद तक जो डट फंसी रहती है चाय पत्ती की जाली में वो निकलने लगती है, विनेगर की वजह से और जो बेकिंग सोडा रखी हूँ उसकी वजह से। बेकिंग सोडा क्लीनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, तो इसलिए बेकिंग सोडा एक चम्मच आपको ज़रूर से लेना है। स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा किसी भी चीज़ को। अब इसे 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। अगर आपको जल्दी क्लीन करना है या फिर चाय की छन्नी कम गंदी है तो 5 मिनट के लिए भी इसे छोड़ सकते हैं। मैं इसे 10 मिनट के लिए रखी हूँ और अब ब्रश की मदद से साफ़ कर लेती हूँ। आप स्क्रबर से भी साफ़ कर सकते हैं, लेकिन जो जाली बनी है उसे अगर ब्रश की मदद से साफ़ करते हैं तो अच्छे से जितने भी डट फंसे हुए हैं वो निकल जाती है। तो आप ब्रश की मदद से एक एक करके हम सारी छन्नी को क्लीन कर लेंगे। अगर चाय की थर्मस को आपको इस tips के साथ क्लीन करना है तो आपको क्या करना है कि कोई दवाई का पत्थर है तो इस सॉल्यूशन को आप पहले रख लीजिए थर्मस में, थोड़ा सा गर्म पानी के साथ बेकिंग सोडा और विनेगर रख के, और उसके बाद दवाई के पत्थर को, जो खाली पत्थर होते हैं उसके बारीक बारीक टुकड़े कर लीजिए और, और उस टुकड़े को आपको बॉटल के अंदर रखना है और उसके बाद ढक्कन बंद करके उसे 5 से 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद सेक करते हुए आप उसे क्लीन कर लीजिए, फिर ठंडे पानी से उसे धो लीजिए। तो जो चाय या दूध की स्मेल है वो भी दूर हो जाती है, साथ में जो दाग लग जाती है चाय की वो भी साफ़ हो जाती है। तो छन्नी मैं साफ़ कर ली हूँ। अगर आपकी छन्नी बहुत ही कम गंदी है तो आप इस tips के साथ इसे साफ़ कर लीजिए और साफ़ करने के बाद पानी से धो लीजिए, छन्नी बिल्कुल ही नई जैसी हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी छन्नी बहुत ज़्यादा काली हो गई है, बहुत गंदी दिख रही है, सालों पुरानी छन्नी है, उसे बिल्कुल नए जैसी बनाना चाहते हैं तो दूसरा tips बता देती हूँ जो कि बहुत ही आसान है और एकदम जादू हो जाती है। आपको ले लेना है विनेगर। विनेगर बहुत सस्ती आती है तो बहुत ज़्यादा इसमें पैसे भी खर्च नहीं होने वाली है। आपको ले लेना है एक बाउल और जितनी भी छन्नी क्लीन करना है जो बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है तो आप उसको उस बर्तन में रख दीजिए, यानी कि बाउल में रख देना है। और आपको इतना विनेगर उसमें रखना है जिससे कि छन्नी अच्छे से डिप हो जाए, यानी कि जो जाली है वो डिप होके रहे उसमें। अब इसे फुल नाइट के लिए आपको छोड़ देना है, लेकिन अगर आप फुल नाइट के लिए नहीं रखना चाहते हैं तो आप 2 घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं या फिर 1 घंटे के लिए। लेकिन अगर फुल नाइट के लिए छोड़ देते हैं तो जितना भी कालापन है जो जाली में बैठ गई है गंदगी सालों पुरानी, वो आप देखेंगे आसानी से क्लीन हो जाएगी। आपको ब्रश भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये खुद ब खुद निकल जाती है। तो आप देख सकते हैं विनेगर रखते ही जितनी भी चाय की डट फंसी हुई थी जाली में वो तुरंत ही निकल गई है। तो आपको ब्रश भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये आसानी से क्लीन हो जाती है। लेकिन जो बहुत ज़्यादा गंदी है उसी छन्नी को इस tips के साथ क्लीन कीजिएगा, नहीं तो जो फर्स्ट वाली tips बताई हूँ, बेकिंग सोडा और विनेगर को मिक्स करके जाली पे लगाना है, 10-15 मिनट के लिए छोड़ देना है, उसके बाद ब्रश की मदद से इसे क्लीन कर लीजिए। तो इस तरीके से भी आसानी से छन्नी क्लीन हो जाती है। अब आपको ले लेना है थोड़ा सा विम जेल, ब्रश की मदद से पूरे छन्नी को क्लीन कर लेना है या फिर स्क्रबर की मदद से। तो आसानी से ही जितनी भी सालों पुरानी गंदगी इसमें बैठ गई है वो सारी ही गंदगी क्लीन हो जाती है और जो जाली ब्लॉक हो जाती है वो भी सारे ही डट निकल जाते हैं और फिर बिल्कुल ही नए जैसी छन्नी बन जाएगी और आप इसे यूज़ कर पाएंगे। बहुत ही बढ़िया और आसान सा तरीका है। तो मैं सारी ही छन्नी को विम जेल से क्लीन कर देती हूँ। इससे ये भी होगा कि जो विनेगर की स्मेल है वो भी दूर हो जाती है और अच्छे से क्लीन भी हो जाती है। तो इस तरह से ब्रश की मदद से साफ़ कर लीजिए, उसके बाद पानी से इसे बढ़िया से धो लीजिए। बढ़िया से आपको धोना ज़रूरी है क्योंकि विनेगर की स्मेल दूर होगी तभी आप चाय छान सकते हैं या फिर दूध छान सकते हैं। तो मैं इसे साफ़ पानी से धो लेती हूँ और फिर धो के आपको दिखाती हूँ कि ये बिल्कुल नए जैसी हो जाती है। तो आप देख सकते हैं ये कितना गंदा था छन्नी और ये बिल्कुल नए जैसी हो गई है, जबकि जो बीच वाली छन्नी है ये तो टूटा हुआ भी है और ये सारी छन्नी सालों पुरानी है, उसके बावजूद भी ये नए जैसी है, क्योंकि मैं हमेशा ही इस tips के साथ क्लीन करते रहती हूँ। आप 15 दिन पे या फिर सप्ताह में एक बार भी थोड़ा सा आप ले लीजिए बेकिंग सोडा और विनेगर, उसकी मदद से आप इस तरह से क्लीन करते रहेंगे तो छन्ना टूट जाएगी, लेकिन इसकी चमक कम नहीं होगी और बिल्कुल भी गंदा नहीं होने वाली है। ये साइड में बहुत ज़्यादा कालापन बैठा हुआ था और ये विनेगर की वजह से और बेकिंग सोडा की वजह से ये गंदगी फूल गई और आप देख सकते हैं ब्रश की मदद से जब क्लीन की हूँ तो ये बिल्कुल नए जैसी हो गई है। ये बहुत ही बढ़िया और आसान सा तरीका है। तो कैसा लगा आपको chaikichanni क्लीन करने का तरीका, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Bye bye, take care.